के लिए प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो लास्ट वीडियो में हमने किया था ठीक समय लेसन पढ़ा था और उसके कुछ क्वेश्चन आंसर देखे थे। आज हम करेंगे उसके रह गए जो क्वेश्चन आंसर थे वो। तो रेडी हो आप सब? आइए सबसे पहले हम देखते हैं कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए। कविता की पंक्तियाँ पंक्तियाँ मीन्स क्या होता है? लाइन। कंप्लीट द पोम. ठीक समय पर नित उठ जाओ। यहाँ पे इस लाइन को हम क्या बोलते हैं? मैंने पहले भी बताया, पूर्ण विराम, फुल स्टॉप। ठीक समय पर चलो नहाओ, ठीक समय पर खाना खाओ, ठीक समय पर पढ़ने जाओ। तो आपको कंप्लीट करनी है पोएम की लाइंस। नेक्स्ट है शब्द संपदा। पढ़िए, समझिए और याद कीजिए। रीड, अंडरस्टैंड एंड लर्न। तो ये है अपोजिट वर्ड जो आप पहले भी पढ़ चुके हो। ठीक का अपोजिट क्या होगा? गलत। ठीक मीन्स राइट और गलत मीन्स रॉन्ग। नित कभी कभी, बड़ा छोटा। जब भी हम अपोजिट वर्ड लिखते हैं तो हम बीच में क्या देते हैं? क्रॉस का निशान देते हैं। खाना पीना, सोना जागना, पढ़ना लिखना। ख है ये वर्ड मीनिंग है। ठीक, ठीक का मतलब अभी आपने पढ़ा है सही, उचित। नित्य का मतलब नित्य, प्रतिदिन, हर रोज मीन्स एवरी डे। स्रोतलेख लिखिए, लिसन एंड राइट। ठीक समय, नहाओ, पढ़ना, मौज उड़ाना। तो ये सारे वर्ड्स आपको प्रैक्टिस करने हैं और आपको डिक्टेशन लिखना है। तो ये आप अपने पेरेंट्स से बोल सकते हो कि वो आपका डिक्टेशन लें, या आप खुद से भी प्रैक्टिस कर सकते हो। भाषा बोध, कुछ शब्द काम करने के बारे में बताते हैं, जैसे खाना, पढ़ना, गाना, नहाना आदि। खाना से हमें समझ में आता है कि खाना खाने का काम हो रहा है, पढ़ने का काम हो रहा है, तो ये सारे शब्द काम को बताते हैं। वाक्यों में इनका प्रयोग कुछ इस तरह होगा, मैं प्रतिदिन नहाता हूँ। अब आप वाक्यों को पढ़िए, वाक्य में सेंटेंस समझिए, फिर लिखिए। Read, understand and then write the sentences. ठीक समय पर खाना खाओ। मैं ठीक समय पर खाना खाता या खाती हूँ। जो बॉय है वो खाता हूँ लिखेंगे और जो गर्ल है वो खाती हूँ लिखेंगे। नेक्स्ट है ठीक समय पर पढ़ने जाओ। इसे हम कैसे लिखेंगे? मैं ठीक समय पर पढ़ता या पढ़ती हूँ। थर्ड है ठीक समय पर गाना गाओ। मैं ठीक समय पर गाना गाता या गाती हूँ। फोर्थ है ठीक समय पर खेलने जाओ। मैं ठीक समय पर खेलता या खेलती हूँ।
कविता में से चुनकर काम वाले छह शब्द लिखिए। Write six action words from the poem. तो आपको एक्शन वर्ड लिखते हैं, लिखने हैं। तो जैसे यहाँ एक एग्जाम्पल दिया है, जाओ, नेक्स्ट होगा उठना या उठो, नहाओ, खाओ, गाओ, पढ़ना या पढ़ो। तो ये सारे क्या हैं? काम वाले शब्द हैं। शब्दों के अर्थ लिखिए और उनसे वाक्य बनाइए। Write the meanings and make sentences of the words given below. आपको नित का मतलब लिखना है, मीनिंग लिखना है। तो नित का मतलब रोज, प्रतिदिन। वाक्य आप क्या बनाओगे? हमें नित्य स्नान करना चाहिए। आप कोई और भी सेंटेंस बना सकते हो। नेक्स्ट है समय। समय मीन्स वक्त। और मैंने वाक्य बनाया है, हमें अपना काम समय पर करना चाहिए। वाचन कौशल का विकास। वाचन कौशल मीन्स रीडिंग, रीडिंग प्रैक्टिस। एक समय ऐसा भी था जब दुनिया में कोई भी घड़ी नहीं थी। तब लोग समय पर कैसे काम करते थे? अपनी दादी, नानी या अपनी अध्यापिका से पूछिए, फिर कक्षा में सबको बताइए। How did people work on time when there were no clocks? Find out from your grandmothers और a teacher, then tell everyone in class. तो जब पहले कब, जब घड़ी नहीं थी तब लोग सूरज की रोशनी, सनलाइट देखकर अपना काम करते थे। जैसे उसकी रोशनी तेज होती थी और जैसे उसकी रोशनी कम होती थी वैसे वो टाइम का पता लगाते थे। रचनात्मक गतिविधियां, कुछ नया करें। आप स्कूल में समय सारणी, टाइम टेबल के हिसाब से ठीक समय पर सब काम करते हैं, लेकिन आप घर पर कब क्या-क्या करते हैं उनकी एक तालिका बनाइए। तालिका मीन्स एक टेबल बनाइए। अपने माता-पिता से घड़ी पर समय देखना भी सीखिए। Make a time table of your daily activities. Learn to see the time on clock from your parents. तो आपको एक टाइम टेबल बनाना है। जब आप, जिस दिन आपका हॉलीडे होता है, जिस दिन आप स्कूल नहीं जाते हो, उस दिन आप सुबह से लेकर रात तक कौन, किस टाइम पे कौन सा काम करते हो, उसका आप एक टाइम टेबल बनाओ और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। खेल खेल में कक्षा में अभिनय कीजिए। Enact the following actions in class. तो ये आप फ्रेंड्स के साथ खेल सकते हो, आपको ये एक्ट करना है। सोकर उठने का, ये तो आप घर में भी करते हो ना, जब आपको मम्मा सो, सोने के लिए बोलती है और आपको सोने का मन नहीं होता है तो आप थोड़ी देर बाद ऐसे एक्ट करते हो कि आप तो सोकर आ रहे हो। देन नहाने का, भोजन करने का, ठुमक ठुमक कर नाचने का, ताली बजाने का, पानी पीने का, जोर जोर से हंसने का, रोने का।
हर घर में एक नहीं अनेक घड़ियां होती हैं, जैसे वॉल क्लॉक यानी दीवार घड़ी, टाइम पीस यानी टेबल पर रखने वाली घड़ी, रिस्ट वॉच यानी कलाई घड़ी आदि। आपने कौन कौन सी घड़ियां देखी हैं? आजकल तो मोबाइल में भी घड़ी होती है, जिससे आपको समय का पता चल जाता है, और लैपटॉप में भी घड़ी होती है, है ना? सभी प्रकार की घड़ियां तरह तरह के डिजाइन्स और आकार में आती हैं। आप अपनी पसंद का मनपसंद घड़ी का चित्र बनाइए और उसमें रंग भरिए। Draw a picture of your favourite watch and colour it. तो मैंने यहाँ पे एक घड़ी बनाई है। आपको जैसी भी घड़ी पसंद है, स्क्वायर, सर्कल, आप वो बनाइए और उसमें कलर कीजिए। I hope आपको ये क्वेश्चन आंसर समझ में आए होंगे। अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछिए। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक नए लेसन के साथ। Bye bye.